अब देख रहे हैं देख रहे हैं प्रग्राम मुनीर मेमन के साथ छे माँ से जो बई यकीनी के बादल पाकस्तान और पाकस्तान की सियासत पर मंड़ा रहे थे कल बिलाकर वो बादल छड़ते वे दिखाए दी वो हम फैसले जो मतवक्य थे वो फैसले हुए और बहुत ही खुश असलूबी के साथ तमामतर मामलात तैपाए लेकिन जैसे के कहते हैं कि पाकस्तान की सियासत में आप्टिक्स बड़ा एहम करदार अदा करती हैं वो सीयासी जमाते हैं वो सीयासी कु опер जो पी जायर कर रही थी तैपनी अपनी बाते मन वाना चाहते ही थी लेकिन कल जब यह फैसला हुआ तो ऐसमेशूस हुआ कि शायद हर कोई इस फैसले को अपनी जीत क्लेंड कर रहा था अगर आप्टिक्स ही बात की जाए कल क्या कुछ हुआ ज़र उसको एक बार फिर से दोरा दिया जाता है कल वजीर आज़न पाकस्तान जनाब शेहबाश शिर्फ साहब ने चीफ अप आर्मी स्टाफ के नाम का एलान किया और ये समरी भीजी गई सद्रे पाकस्तान जनाब आरिफ अल्वी साहब को आम रूटीन में शायदी होता है कि एक से दो घंटे के दोरान उस समरी जो फाइनल सिगनेचर जिसके हवाले से भीजी जाती है उसमरी वापस एक आर्डर के तोर पे जारी कर दी जाती है लेकिन कल शायद कुछ ताखीर की गई चाहर से च्छे गंटे का वक्त इसमें दर्कार था और जिस तरह से देखा गया कि सद्रे पाकस्तान लाहोर तश्रीव ले गए वहाँ खान साब से उनकी मुलाकात हुई ली रात गए एहम मुलाकाते भी हुए और जिस नमर जिन में देखा भी जा सकता है कि सद्रे पाकस्तान की बाड़ी लैंग्विज भी देखें वजीर आजम की बाड़ी लैंग्विज देखें तो दोनों की बाड़ी लैंग्विज कद्रे पॉजिटिव है दोनों सियासी में इस फ्लोत ये खबर है कि जीत उनकी होई है और जीत उनके बायाने ए कि ऊठाट जगांवू एमस्ते इसके बाइसथा है फिसके बात करते हैं आज हम अ 5 प्र पिक bargaining जप्रिडिया नसे जी इसके प आपने कि चाहिए भाइस को जलसे के हवाले से तैयारे हैं इसके पर ही बात होंगी आप सिर्ड़ गुफ्तु को कागास करते हैं यह जो फैसला हुआ यही फैसला होना था पहले दिन से या कुछ और हुआ होना था और तब दील हुआ तैके पहली बात भी है कि इस अपॉइंटमेंट पर जितनी कंसंट्रेशन दिखाई सियसेदानों नहीं होनी चाहिए और नहीं इस अपॉइंटमेंट का तालुक सियसेदानों से बनता है अगर हम आपने कहा कि यह फैसला पहले हो चुका था यह बात में हुआ इसमें थोड़ तो नवाज शरीफ साब ने शायद आखिर में आकर फैसला यह लेया होगा कि अगर हम किसी सेलेक्ट करतने कि इस एक शक्सियत को तो इमनान खान साब को बोलने का मौका में लेगा और इसा होता भी तो उन्हों ने इसी पर इक्तफा किया कि सीनियर मोस्ट को बलकि वह तो ड तो इस पूरी टीम को सेनियर्वटी के साफ से संबरी गई है और उसको एज़ इस मन्जूर कर लिया तो उसमें मैं समझता हूं कि ना जी तो इदर की है ना उदर की है फैसला यही होना था कि सीनियर को लाया जाए लेकिन अब इसमें कानून साजिश की अगर यह सुप्रीम लड़कू को आना चाहिए आगे तो फौज की कमांड जो है कंटीनिव इस तरह से हो जाना चाहिए जो सीनियर मॉस्ट है ना सियासदानों का ना अवाम का किसी का इस चीज़ से कोई तालूब नहीं है कि किसको आर्मी चीफ होना चाहिए यह फौज एक हमारा आजाद एदा है कि जो शक्स इस लेवल पर पहुंचा है जो प्माज या छे नाम आते हैं अगर उनकी कंपैटिबिल्टी की बात करें या उनके क्वालिटी की बात करें मेरे खाल से कोई भी उननिस भीस का फर्क में नहीं होता सारे एक पाय के जनल होते हैं एक लेगसी होती है 27 28 30 साल की स सर्विस होती है उस सर्विस के बाद उस मुक्राम पर पहुंचे तो मेरे कहल से अगर सेनियॉरिटी का जो फैक्टर रखा जाए तो शायद बहुत से शकु शुबाद से भाम से बज़ा जा सकता है असल पाकिस्तान की आर्मी शीफ की अपाइंटमेंट की हिस्ट्री है मौस्टLी जूनियर को आर्मी चीफ बनाया गया और जूनियर ने कभी वफा लेंगी अपने आपको आर्मी को लेके जो हैजान पैदा किया गया उससे बहुत बरा नुखसान हो इस मुल्क को जिसका इजाला भी इतना असान नहीं है यह बड़ इंपॉर्टन बात है नातिक साब मैं जरूर उचाओंगा इसके पर आप भी कमेंट करें क्योंकि आप फोज का एक स्ट्रक्चर है और स्ट अबर कि मुनीर थैंक यू फोज बाद नाम है बड़ा इजटवा नाम है हमारे वार हिरो रहें मैं की बहुत सारी बातों से इक्तफागी करता हूं और बहुत सारी चीजे मज़े क्लेरिफाय करना था आपने सवाल भी पूछ लिए देखें जो आर्मी की अपॉंट्मेंट् उसके जो अपाइम खर वह न होतिया जाते हूं जहां गिंप पूछ गिस्जित है इसकी सिस्टम है यह जहीत मैरिट की के मैरिट के साथ से चीफ पॉइंट हुआ जनरर आसिम मुनीर साथ जहें डी आइसाइ डी आइसाइ डी आइमाइ नौदन कमांड जो है उनके पास रही गुज्रामवाला की कमांड उनके पास रही काउंटर इंटेलिजेंस वेरी फ्यू पीपल नो अबाउट यह उनकी जो पॉट्फोलि के उनको Chief बना ही था तो यह किसी भी पॉलिटिकल Rossi का कमाल शूर्म मेरिड का वो सिस्टम का कमाल यह अमिशा से होता है और होता रहा है यह हम इसको नायोगीशा क्यों पर इक हमारे में यह वाथ हम स्ऩथी बात में मौदौ trazer हम देख depends on देख ने में शूर्बर बात हो रह मैं समझूँ है कि नौमलूद पॉलिटिकल सिस्टम है ना यह अपना उनने बताया कि हम कि तर साल में भी वो मैचुर नहीं हो सके ना बात यह जब भी तो मुच्छल लगती है तो सिस्टम को तबील कर देते हैं पर सिस्टम को तबील करने के लिए को लानी पड़ेगी ना बा जब देखा जाए से कहीं ना जिजगे कहीं ना डर है कि हमारा फैसला मी बैख पायर ना कर जाए मासी में तो ही होता दिखाए दिए हाथ यह तो यह इन मिचुरिटी है ना अगर वो सिस्टमेटिकली चले तो इम इस चीज़े नहीं होंगी देखें आप अगर काम सही कर रह को बोगह व्यामूंस को जो करते हैं कि हम घ्रीच करते हैं कि वह जो शख मैंके दो रयासत को को आगे मामलात को देखें ना कि तो भी है अगर आप यह समझते हैं कि सब से जूनियर मुस जैनरल गो लाकि अगर आप चीश बना देंगे या सबसे सीनियर जनरल जो जarden चीव बनता है जब भी आता है वो अपनी प्लाइनिंग के हसाब से वो एक्जीक्यूशन करता है वो आपके कहने पर या मेरे कहने पर या आपकी फेवर में कभी भी काम नी करेगा चाहिए आप उसको चीफ लगाए ना लगाएं बिल्कु सही जो भी चीफ आएगा उसकी जो मैंडे के लिए काम करेगा तो नहीं करेगा मुनीर मेमन पाकिस्तान के लिए काम करेगा मुनीर मेमन पाकिस्तान आर्मी के लिए काम करेगा वो आपके लिए काम नहीं करेगा अगर आप यह इस जो है वो मोटिव में बुल्शिट करेंगे एम सॉरी आपको कू भी देखना पड़े तो फिर वो आपको सैथ भी करेगा तो फिर वोगा और एक दफा फिर भी बोल दूँ कि अगर भुट्टो ये समझाए के जनल ज्यास जुनियर मोज जेनरल और वो क्योंके जुक्य हाथ मिलाते हैं तो मैं उनको लियाओंगा तो वो मेरे अंडर में जह हो मेरे इंफ्लूएंस में काना हो तो आप देख लिए पिर क्या हुआ चीफ आके हमारा यह एक ही इदारा है जिसकी बदार से मैं यह कहता हूं और बार कहता हूं इसकी बासे पाकिस्तान आज 75 भी बढ़ दे अपनी मना रहा है और इंशालला मनाता आएगा क्यूंकि बाकी इदारे अपने अपने जातियात से भारी ही निकल सके ठीक हो कि आपका पॉइंट वी आगे शाय साब आप गुफ्तु को सुनी साला ये बताएं कि कल जो ये बड़ी एहम तकररी हुई और हम देख रहे थे कि दोनों अतराव से सियासी जमातें खुश भी नजर आ रही हैं अब क्या होता हुआ दिख जा कि अब बड़ी एहम तब्दीदी को जिस तरीके से फाइलाइट किया गया और इसको सियासी एक हाइब दी गई तो वह आपको पता ही है कि 24 साल से तो हम देखी रहे हैं कि स्यासी हाइब गूंसी पार्रेटी एं देती हैं और इसको किस मक्सद के लिए दी जाती है सियास आई हाला कि ये एक सिंपल प्रॉसस था एक फॉज का इंटरनल प्रॉसस था उसको पॉलिटिस हाइस करने के लिए हमेशा से पीपल्स पारिटी और पाकस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा प्रैशर डाला और अगर आप माजी देखें तो यही दो पारिटी हैं जिन्हों ने इस इदारे को मतनाजा भी बनाने की कोशिश की हमेशा इनके बियानात आप देखें पिछले कि यह हमेशा इस इदारे को मतनाजा बनाते हैं कोशिश करते हैं कि इसको दबाओ दबाओ में रखें लेकिन आपको यह भी यादर है कि मुस्लिम लीग नून ने हमेशा जब किया या जो दारे की मंचाहती वही कुछ होता हो दिखाए दिया तो इस बार तो मेरे खाल से जीत और हार की बात ही कि नाटिक साथ कि रहे इंस्टिटूशन जी आप मेलिक सिस्टम के जीदी। नेखें मुनीर ताब हम दुनिया के người हमारा मुल्ख वर हमारी पॉज दुनिया की आठ वी बड़ी फॉज है और हमारह्मारी इंटअ इंट्रीगेंस एगैंजिस दुनिया की नंबर वन एगैंस इसमार होता है उनका प्रोफेशनल एदारा है हमारी फॉज के अंदर एक डिसिप्लन है उसका एक तरीका कार है और इस तरीका कार को मेरी नदर में आम पब्लिक में डिसकस नहीं होना चाहिए वज़ा यह कि बेहतरीन किसम का पेशावर जो अवेलेबल जर्नल होता है वो इस आर्मी की कमांड संभालता है और और इस मुल्क की इफाज़त की तो अब भी सूरत्याल देखें यह है कि जो बेस्ट से बेस्ट अवेलेबल आप्शन होते हैं हमेशा उसी की चैस की जाती है और जना आस्ट मुनीर साब जो है यह आपको पता ही है कि यह बाचला एक तो हाफिज कुरान भी हैं दूसरी इन् को इन लगता यह जो पोस्ट जिनकी आप बात कर रहे हैं बड़े सारे मामलात को भी जानते होंगे बहुत से जो पसे परदा राज उनके बारे भी बहुत कुछ जानते होंगे तो शायद हमारी सियासी क्यादत को वह भी कुछ नागवार गुज़रे लुक्र बिलकुल हर दफानागवार गुजरता है तो हमारा माजी है आप देख लेए साल से तो नागवार गुजरता है मैं आता हो शार साथ बाप गल闲ेने कि पड़ा सीन था डीजी आए साफ है के जब ने परतायनात रहे नोड़े कर दिया गया उनको इनकी जगा दूसरे सहाब को ला ले आया गया सर वो भी कॉंट्रोवर्सी तो हुई थी उस वक्त क्या इसका असर हमें आने वाल दिनों में पड़ता है नजर आएगा ने मैं फिर इसको क्लेम किया जा रहा है सियासी जमातों मैं उसी मौकिप पर आँगा क के तरीके कार को देखें असल चीज यही है कि यह फौज की कमान अच्छी चलाएं और फौज को गयर मुतनाजा बनाएं और जो फौज के ओपर इल्जामात आएं जो बाजवा सहाब ने अपनी परसों की तगरीर में कहें को फौज पर जो इल्जामात हैं तो जनरल सहाब के यह बड़ा सुनेरा मुका है क्योंके खुद सेयद भी हैं और हाफिज कुरान भी हैं तो यह इनको थाबित करना होगा कि इन दो पॉर्टफोलियों के इनको पास रखनी होगी अपने कमांड के अंडर में मुतहरे खड़ी हैं यॉनाइटेड है कोई डिवेजन की कोई सिच किया और वही आगे वो जह है वो ट्रांसफर कर रहे है जनल आसिम मुनीर के अंदर आर्मी की इंटर्वेंशन इन पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए बिल्कु से पॉलिटिक्शन हमेशा आर्मी को गसीडते आये अपनी ना एलियों में और नाकारा ने यह तो आपकी आर्मी अच्छी वे इख लेकर होकिक्त वह है जो बाजवा साब ने करी एक छोटे सा ब्रेक लेते क्योंकरति को शाफ क्रार डेली इंटश्यवन का जा रहा है एक इंटे लेकराता ब्रेक आज़रो अब देख रहे हैं दिधली शूर वित मुनीर निमिन अब देख रहे हैं दे डेली शोव मुनीर मेमन प्रोग्राम में आपके बाफे से खुशामदीद कहते हैं ज़रा अब तसक्रा करते हैं कि जो कुछ होना था यकीन तोर पर हुआ और अगे बढ़ने की बात की जाती है लेकिन एक सवाल ये है कि क्या पाकस्तान में जो मौझूदा सियासी दर्जा अरारत है वो अब इस तमाम तर डिवलिप्मेंट के बाद मद्दम होता हुआ नजर आएगा कि हमादी पॉलिटिकल क्यादत सही मानों में वो पॉलिटिक्स करती ही नजर आएगी कि ये पॉलिटि कर ले पर इस सवाल को जवाब देजिएगा बात बात भाई कर रहे थे कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से अपना टैनुर गुजारा लेकिन उसके इंपर कुछ बिल्कुल तफुजात हैं उन्होंने खुद एत्राफ किया कि फोज सियासत में शायद हिस्सा लेती रही कि उनके जो खिताब से अखस किया जा सकता है उसके बाद पहुजने पर सोचा कि आवो सियासत से अलैद्गी इस्तियारा कर ले तो यह चीज है तो उन्होंने खुद एडमिट कर लिया है तो मेरे ख्यार से यह बहतर फैसला है ना अब ताम आगे की तरफ लेकर अप्रिशे लिए लिए अब नए चेहरे हैं हमारे नए आर्मी चीफ आच चुके और हम मिशाला अमीद रखते हैं कि वह अवाम की दर्जमानी भी करेंगे अवाम का जो है मदावा भी करेंगे और मजूदा सियासी सूरतियाल के इलावा इस वक्शुच जो सबसे परेशान कुछ सूरत है पाकिस्तान की माशियत की और इसके ओपर बहुत ज्यादा उन्हें काम करना पड़ेगा और इसके लिए सबसे जरूरी है कि मुल्क के अंदर जो सियासी एक बहरान है उसका खात्मा किया जाए और आपस में बिठा कर एक सोचा जाए कि मुल्क किस तरीके से शासा कौन बि हैंगे तो पिर कहेंगे कि मुदाखलत हो गई नहीं यह देखें अब मेरा ख्याल है कि जो मौझूदा हकूमत है उसने साथ आठ माह में नौ माह के अंदर कोई परफॉर्मेंस नहीं दी है नजर आया कि अपने जाती मुफादात जो है उसका ताफूज करते रहे हैं इन्हो कोई उसका हाथसे लसूल पाकस्तान के अवाम को नहीं हुआ महिंगाई उसी तरह है माशी बहरान उसी तरह बढ़ता जा रहे हैं जो हमारे जखायर हैं वो बिल्कुल डाउन हो गए है अभी पाइं दिसंबर को पाकस्तान ने एक इशारिया तीन बिलियंड नहीं बड़ी यह बड़ा वालेट पॉंट है शाह साथ आपने इंत्यकाबाद का तसकरा किया यह बड़ा वालेट पॉंट है नातिक बाइस सब बात की जाए नातिक बढ़ी बताए एक नहीं पोजी क्यादत था ही हमने देखा कि लोगों में एक बड़ी होप है लोग एक फ्रेश फेज एक फ्रेश एक पॉलिटिक्स देखेंगे फ्रेश मिलिटर क्यादत देखेंगे अब क्या इलेक्शन की अगर हम बात करें इस अब टाइम के यार अब पॉलिटिकल क्यादत को बढ़ा जाए एक एलेक्ट्रोलर प्रोसेस की तरफ बढ़ा जाए ताकि जो हमारी सियासी क्या आगया कि फला सहाब आ रहें फला सहाब आ रहें लेकिन अंग्राउंड कुछ भी होता हुआ नजर नहीं आ रहा है इस तरफ आगे बढ़ें कि अगले दो या तीन माँ डेवलोप्मेंट के उपर काम करें और फिर एलेक्शन की तरफ बढ़ते ही दिखाए देए देए हम आट का अगर टाइम है लेक्शन का तो आप हम यह चाहते हैं अब जैसी भी गवर्मेंट है अच्छी है चाहत की बात नहीं इस अनौप्शन में भी मलब हम एक गवर्मेंट को वही वाली बात के रिजीम चेंज वाली सिच्वेशन और उसको हम गिरा के दूसरी को खड़ी कर दे तो यह नहीं होना चाहिए अगर वह अपना जो है वह नहीं पूर्फिल कर रहे हैं तो अपने टाइम से उलक्षन आए लेक्शन का टाम है पूर स hiking quat « की बात और हम बात कроб करें है की अभी हम बात करें में पाक्स साथ कि अभी हम देखे हैं कि पाकिस्तान जिस दाने करा हुआ है यह तो सारी स्यासी जमात्ते फिर मिलके एक बात को डिसाइड कर लें कि ठीक हम अउगस तक जा रहे हैं और यह लेक्शन अउगस में होने जा रहे हैं यह जो सस्टेनिबिलिटी है ना अगर चीजे नॉर्मलाइश कि तरह बाज़ें तो आटमेटिकली एकनॉमिक सिस्टम सब चीजें भी सैटल होना शुरू हो जाएंगी यह जो खेंजर तानी टॉफ वार लगी है एन बी के बीच के अंदर इसकी वजाए से यही इसी नहीं रही है पर ऐसी नहीं रही है ऐसी नहीं हमने कभी नहीं देखी जसबाती फैसले होते हैं यही तकलीव देते हैं अब हम एक जह है वो जो जिस तरह भी वह आया अगर अब वह आ गए हैं तो लेट नं कम्लीट डियर टाइम एलेक्शन अपने सिस्टमाटिकली हो सिस्टम सुट भी फॉलोग शासर आपको जाएड करना चाहरते मुझे पर करना चाहता हूं यह बारी की क्या बात कर रहे हैं आपके उनको बारी दे दी जाए पाक्स्तान को वह आग लगा कर तबा कर चले जाए आप कहरें को टाइम पूरा दे दिया जाए बट सर एलेक्शन से अमारा सिस्टम है ना सर कॉंस्टिशन आगर उनको वारेद हो गई है उसने अवान को क्या बेडि़ दिया उसने मुल्क की कुंसी economy की जैसों इम्रान खान गए है उसर ग्रोथ रेट किया था और आज ब्रोफ किया सकते हैं यह जो किताबी बात ना सर इंटरनेट से की बाते है यह जह प्रूव नहीं होती कि इम्रान खान के टाइम पर जो ग्रो क्लियर मेंडेट हो इस सक्ट एक्सिक्टेंस नहीं है हम देख रहे हैं आईमेफ के मामलाथ हम देख रहे हैं दिगर मुलकों के साथ जो फॉरन पॉलिसी है कहीं कुछ नजर नहीं आ रहे हैं सोक तो एक फ्रेश मेंडेट की बात हो सकती है या फ्रेश मेंडेट की बात नहीं ह ये उनका कई तुहाईयों का उनकी खिद्मात हैं आर्मी चीफ की तो नए नहीं है वो फौज के लिए दूसी बात सियासी क्यादत की तरफ आजएं तो अगर आप फ्रेश क्यादत दूबारे एलेक्शन कराते हैं और इम्नान खान साब उनी टीम लेका आएते हैं तब भी माम मफाद पे तफाग इनका नहीं होता है जाती मफादात पे इनका तफाग जाता है समरी जाती है सदर पाकिस्तान के बास तो सदर पाकिस्तान खाहिश जायर करते हैं कि मैं ये समरी अपने पार्टी चेर्मेन को दिखाना चाहूं तो उनको ना सिर्फ इस बात की अजारत दी कि याती है, बलके। condiciones का जहाद दिया जाता है। शिभास्षीत सभ के तेमेरे जहाद में आप लाहर जाएं। और जाके इमानान खान साब को समरी दिखाके मतमाइन करके आ जाता है। आरिफ-अल्वी शाद वजिर आपकिस्तान के जहाद में लाहर जाते हैं। महां इमान खान साब को मुतमाइन करते हैं, जो भी बात हुई उनके दर्मियान, वो करके वापस आते हैं, समरीर मन्जूर कर ली जाती है, यहां इतफाक हुआ ना, तो अवामी मफाद पर इतफाक क्यों नहीं हो सकता, तो पर अवामी मफाद को तो यहां भी देखा गया, क्योंके खाते हैं, मिसाक महिशत कर लिया जाए, क्योंके क्योंके इस वक्त बस सभी महिशत के नाम पर नएब में तरामीम करना जाएज है? क्योंके पाकिस्तान की सबसे बड़ी पाटी बने रहें सो, चारों सूबर में उनकी नुमाइंदगी है, इसमें कोई शक है, जब तक उनको असमबली में बढ़ा के और बिल लाने के बाद बिल पर डिबेट हो, उसमें बिल के अंदर मजीद खूबियां पैदा की जाएं, अब इम्नान खान के 1.500 के करीब में असमबली से बाहर हैं, तो कैसे कोई भी बिल जो है, बेहतर हो सकता है, या अवामी मफाद में हो सकता है, आपको हर सूरत दोनों तो इतफाक, बिल को ऐसा इतफाक होना चाहिए, जैसा के समरी पे इतफाक हो, कि सदर पाकिस्तान को वज इताने की जो आप बात करें, इतने मिचोर ही खोडा के बैठ जाएगी? यह जो सियासी एक्टिविटी है, जिस पर इम्रान खान साब मार्च कर रहे हैं, जी शाह साथ, जी शाह साथ. इम्रान खान की बिहानियों को आप रोक सकते हैं, कि चोरों के साथ मैं बैठ जाओ, आप आज उनको कहते हैं कि उनके साथ बैठ कर बात कर लें, उनकी वर्थ क्या है, उनकी क्रेडिबिलिटी क्या है? तो आपकी मेरी बात है आपको आने वाले दिनों में नजर आएगा कि मामलात बैट की हलोंगे अगर वो आप नवाज शरीफ की बिलावल भुटो की जर्दारी की बात करते हैं तो तुशा खाना तो उनकी पास भी है उनकी उपर भी बहुत सारे केसे हैं तो बात यह है कि अगर पॉलिटीशन है चाहे वो जो भी है अगर वो एक ट्रेबल पर बैढ़ के इनसानों की तरा डिसिप्टिंट की तरा अगर बैढ़ के फैसला कर सकते हैं तो उनको फैसला करना चाहिए इस कौम के लिए इस मुल्क के लिए हम फिर घूम फिर के चले जात हैं कि यह इंपोर्टिट हुआ चोड़ा को इसे इनान खान साब भी पीशा कि इसके आने वाल दूनों में इस मैं सवाल चोड़े ब्रेक पे जाता हूं कि क्या आने वाल दिनों में तेरीक इनसाफ की कियाता है फिर से पार्लिमेंट में जातीवी नजर आएगी कि नहीं इस अब देख रहे हैं दे डेली शो विद मुनीर मेमन और शो करना जाती है मरी रोट के ओपर जो जलसे की हवाले से तैयारिया हैं तैरीक इंसाफ का क्लेम यह है कि वहां पर खेमा बस्ते हैं बना दी गई है और एक लॉंग टर्म प्लाइनिंग भी तरीक इंसाफ की निज़र आती है शायद वो जलसा हो शायद धरना हो इसके हवा ही जानी है यह तमाम तर्शूरत हाल कहां पहुंचेगे और क्या आने वाल दिनों में हमें यह देखने में आएगा कि तरीक इंसाफ फिर से पार्लिमेंट अरुक करती है या नहीं इसके पर बात करें शाथ सब्सक्राइब बताएं कि इसको इसलाबाद में क्या हो रहा है मर जानी रोड है जो पंजाब गवर्मेंट के हद में आता है इसका इसलाहबाद से कोई तालुक नहीं है यह फैदाबाद से पहले यह जितना भी जल्सागा बनाई गही है तो इसमें मुझे नहीं रगता है कि सलाहबाद को को कुई मतलब अपने तो इसलाहबाद में हुए थो यह सारा जितना भी प्रू हो रहा है कि एदर भी अदर के अंदर आहिए इस इसके इसकariat परेड ऐilot के इंदर साभ दा दलना नहीं हैं सिर्फ राट कि अंदर इस इसलामबाद में अल्कॉप्टर ने लेंड को वहान से इम्रान झाल साब ने अपने कंटेंर तक बाइर ओड आना है खान साब आ रहे हैं में येख स्वाल किरें करते हमें नज आएंगे जल्सागा परनाजर आएं जी बिल्कुल ऐड़ी हैंने के लिए जल्सागाह में मौझूद होंगे और काफी इस वक्त जो मुसादे का इतला इतलाद मिल रही है एक बहुत लोगों की बड़ी ताराद जो है वह रावल्पिंडी का रुक कर रही है और काफी काफले उदर आवल्पिंडी पहुद्डी शाह सब ये भी बताईएगा कि तेरे के इंसाफ क्ल थило बत्रइन का मतलब क्या होगा दरने के बाद मुतालबा क्या होंगे कि यही होगा के ने फ्रिष लेक्शन कराएजाएं या कोई और मुतालबा नगू靈 पालबा बीपेस और आपको लगता है इस मूता इस मितालबे में तरी इस सव टहूर्ष के पास कोई उमीद है कि इस मुतालबे की रोशने में तहरी के इंसाफ महां से कुछ हासल करके निकल सकेगी। जो अहलात सियासी हैं वो एक बिल्कुत जमूत की कैफियत इक्तियार करते जा रहे हैं और जमूत को तोड़ने का उस बुरान से निकलने का वाहिद रास्ता है इस फ्री एंट प्रेयर एलेक्शन मैं मालम साब मैं चाहूंगा इसको पर आप ज़रूर कमेंट करें यह जो कल होने जारी एक्टिविटी आज से हम देख रहे हैं मॉबिलाजिशन शुरू हो चुकी है अब क्या होता हो दिखाए दे रहे है कल ये जलसा होगा धरने में तबदील होगा कल खान साब के जो स्प और जितना चाहिए दें लेकिन मैं अपने जो टाइम है इस मुझदा कॉलिशन गवर्मेंट का उसको पूरा होतावा देख रहा हूं खान साब जो है इतिजाज रिकार्ड करेंगे और एक सियासी जमात और एक सियासी रहनुमा के तोर पे यह उनको कराना भी चाहिए क्यों सवाल चोड़ो देता हूं आपको मुझे ही बता दें वह जो कहा जा रहा थे जो तेरा जमातों जो गोंद ने चिपका के रखा था क्या हो गोंद अभी बरकरार है आनवाल दिन में रहेगी अपने टाइम पर एलेक्शन होंगे एलेक्शन पहले नहीं होते है यह तो आप भ अब देखें नियुक्त तो आप लग रहें आप दोनों लगना लगाना छोड़े दर रह इसके पर आज़ा नातिक साब वोट्स गोइंग नेक्स वोट्स गूंग तो एक तो आपन नेक्स के किया तेरीक इंसाफ परलिमेंट वापस आ रही है आपको लग रहा है यह तो यह की अशिया स्यासी खुदकुशी है यह उर्यभी कर चुके वह हैं स्यासी खुदकुशी अबैसिक्ली बात वो एकजरेंट टुर पूरा होगा फिर इलेक्शन होंगे जिस तरह होना है रान के पास कोई नया स्टोरी नहीं है सोरी लाइन नहीं है सुरी ऐसकी ओल्ड़ी प्राइस जिए डाइस जिए लेके गए प्राइस जिए लेके गए प्राइस जिए लेके गए वाज भी उसी को सस्टेन कर रहे हैं तो उनके पास तो कुछ भी नहीं है कि कुछ कौनुशन गौर्रमनेंट की एक सोच है कि डॉलर का रेट पाट्रोल का रेट पिछले इम्राइन का दोर में नहीं बड़ा था वो तो खौफ तो कर लिया ये बताएं कि बड़ा नियुक्त है और आज आप कितने ले रहे हैं ये बताएं लिटर तो अभी जाहरा है जिदर वो ले गिया तो उसके बाद तरी जाना ताना ना है आज वपतीज़ रुपार लिटर अगर ले ला तो क्या यह वाली हुकोमत लेकि आई यह शर आपके कहने से इवा था इसले परेष्ट में थे पिछले तरह नहीं आया था जिन है मालम साथ प्रफाइब अगर इम्रान खान साब होते हैं तब भी रेट लिए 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 पर आना था हुए हमारे माशी स्टेविलिटी नहीं है अब मैं जो बात किया रहा हूं कि यह जो हकूमत है जो 13 जमातों की 11 जमातों की हकूमत है इनकी सोच यह है कि हम वक्त के साथ साथ अपने आपको दुरस चाइब कर लेंगे वक्त के साथ साथ हम मुल्क को स्टेवल करसे रहे हैं कि कर नहीं पा रहा है अगर इस जो पर्फॉर्म से इन तेरा जमात होगी, इस पर्फॉर्मस के बाद तो आप एलेक्शन अगर जब भी होंगे, आज जो इस वक वेव है, हो सकता है ये वेव किड़ खान साब के मज़ीद किड़ मेरा बज्या ये है, कि ये एलेक्शन अगले साल अगस से पहले नहीं कराएंगे, लेकिन इसी तर पाकिस्तान खान साब ने आठ में से साथ सीटें खुद जीती हैं अपने नाम पर, यही नकाई 1230 में मिलेंगे आप, यह हुकोमत स्यासी खुदकुशी के तरफ क्यों बढ़ रही है, बस वो उनकी एक सोच है कि हम ठीक कर देंगे, यह उनकी सोच के जो है ना दिमाग के लो अधर पाकिस्तान के अंदर लोग सपोर्ट करते हैं, ठीक होगे इजासाब आपका पॉइंट आगे है, मेरे पस प्रिग्राम का नातिक साब लास्ट कमेंट में चाहूंगा ताकि इसको रैप कर सेके, इस वह उलेक्शन से भाग रहे हैं, ठीक होगे शासाब मैं प्रिग्र कर्मेंस के पसाथ अगले साथ माह अगरी गुवर्मेंट गुजार देती है, तो इस गट वर्ष्ट विद टाइम, क्या ये गुवर्मेंट स्यासी खुदकुशी करने जा रही है, क्योंकि फिर तो यह होगा ना, कि अगर एलेक्शन में ये हुकुमत और आकाम हो जाएगी, तो फिर हमारे यहां तो जो सियासी कियादत है, उनका निशाना वही वो लोग होते हैं, जिनको ये लाते हैं, पर तो यह निशाना बनत तो अगर वो सियासी खुदकुशी होने की, तो पाकिसान की को बुगद लिई पढ़ेगी ना? देखें जी सियासी खुदकुशी का कॉस्ट पाकिसान अवाम जो है वो आज भी भुगतरी थी इनकी खुदकुशी से पहले ही भुगतरी थी ठीक है जो एकनॉमिक सिचुएशन इसके बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनको हमें डिसकास करना पड़ेगा एकॉनमी की सिचुए तो इनकिलाब है वो खून के बगार नहीं आता तो कभी भी कॉमें उपर चाइना ने तरक्की की चाइना ने एक टाइम पर जो है सिर्फ सुफैद कपड़े पहने ठीक है उन्होंने भी यह एक्सपेरिमेंट्स करके वह आगे गए ठीक हो गया उनकी क्यादत में पूफ कर प्लीज असल तो है कि अवाम के दुखों का मदावा होना चाहिए और उसका मदावा ऐसे होगा कि यह दोनों पार्टियां एक साथ मिलके बैठ जाएं कम असकम आखरी सेशन जो है 6,8 महीने का इसमें बैठ जाएं लेकिन ऐसा होगा नहीं इसा होगा नहीं समझते हैं कि इस इस गवर्मेंट को अगर जड़ा सा भी रिलक्सेशन दे दिया और इसने कुछ काम कर दिखाया तो उनकी लिए मसाहिल खड़े होंगे क्योंकि अलेक्शन बहुत करीब हैं अगर इम्रान खान सब के मतालबा मान लिया जाए या ना माना जाए तो भी करीब है और साल पतन च अगर आज एलेक्शन करा दिये जाते हैं तो मैं समझता हूं कि जो मुस्लिम लीग मून का गढ़ है पंजाब महासिम्रान खान क्लीन स्विप करे गाए ठीक होगा एम्रान साहब का पॉइंट आगे और यकीन तो पर आज की जो गुफ्तुगू थी उसका एक्चली पाकस्तान में सियसत के युफ्त पाइवार से बहुत आएम होने ज depression होगा या धरना होगा जो ऑने भाले छे महाँ गोच्ट कीश किमपेंट होगी अ किया तायून करेगी क्या तारीक इनसाफ कल एक प्र घरओं को रवाना हो जाती है या खाल जा फिर से Rocky पासवालर की तरह एक पड़ी नपी-तुली और अग्रशी तक्रीर करते वे अपनी स्यासी कैम्पेंड का अपनी ऑलेक्षिन कैमपेंड का अगास करेंगे और इसके बाद ही इस तमाम स्यासत का रुक्त तह Canadians ofês होता है देगा अब देख रहे हैं दे डेली शोव दुट मुनीर मेमन